नमस्कार दोस्टों मैं आप सभी का चीरपरी दोस्तु पस्थित हूँ आप सभी की सिवा में एक बेहध ही महत्वपून जानकारी को ले करके जिहां मुहासों की समस्या से जटपट छुटकारा दिलाएगा आयरुवेद आये जानते हैं किस प्रकार से आप आयरुवेद का इस्तेमाल करके अपने मुहासों से छुटकारा पा सकते हैं अगर चेहरे पर मुहासों के जैसे बहुत सारे दाने हो जाएं और बहुत दिनों तक ठीक न हो तो जरा सावधान हो जाएं यह एकने हो सकते हैं एकने को आयरुवेदिक उपचार से ठीक किया जा सकता है दरसल त्वचा के नीचे इस्थित सीबेशन ग्लेंड से त्वचा को नम रखने के लिए एक तेल निकलता है यह ग्रंथियां चेहरे पीठ च्छाती और कंधों पर सबसे ज़्यादा होते हैं अगर यह ज़्यादा सक्रिय हो जाएं तो रोम छिद्र चिपचिपे होकर बंद हो जाते हैं और उनमें बैक्टेरिया पनपने लगते हैं जो आगे चल कर एकने का कारण बनते हैं सिबेशन ग्लेंस की अति सक्रियता की प्रमुख वजह एंड्रोजन हार्मोन की अधिकता होती है एंड्रोजन पुरुष सेक्स हार्मोन है और यह लड़के और लड़कियों दोनों में ही होता है किशोरा वस्था में इसका प्रभाव जादा होता है आए हम आपको एकने के उपचार के लिए अयर्वेदिक तरीकों के बारे में बताते हैं एकने की समस्या कुछ लड़कियों को पीरियट से पहले बार बार मुहां से निकलाते हैं जो बिगड़कर एकने का रूप ले सकते हैं ऐसा ओव्यूलेशन के बाद प्रोजेश्टोरान हार्मोन के ज्यादा सक्रियता की वजह से भी होता है इससे प्रोजा पर छोटे छोटे दानों के गुच्छे जैसे बन जाते हैं इसी तरह सीबेशन ग्रंथियों से उत्पन सीबम त्वचा के पिगमेंट में मिलकर रूम छेदरों को ब्लोक कर देता है तो ब्लैक हेट्स बनते हैं अगर एक हेट्स और वाइट हेट्स त्वचा के भीतर फैलने के बाद फूट जाते हैं जिससे बाहरी त्वचा पर एकने और ज्यादा फैल सकते हैं दरसल किशोरा वस्था में रासायनिक बदलाव आते रहते हैं नतिजतन चेहरे परदाग धब्बे मुहां से और एकने की समस्य होने लगती है एकने ऐसी समस्य है जो आम तर्पर किशोरावस्था और यूवा वस्था में अधिक होती है अगर आपके परिवार में पहले भी परिवार। वालों को एकने रहे हैं यानि आपके समस्य रही है तो भी आपको इससे बचाओ के लिए तयार रहना चाहिए मुह से तवचा का एक विकार हैं एक प्रकार से यह मुहासु का ही बिगड़ा हुआ रूप है एक ने अब आये जानते हैं किन-किन और शद्यों के द्वारा इसका उपचार कर सकते हैं आप चिरोंजी से गाई के ताजे दूध में चिरोंजी पीसकर इसका लेप बनाकर चेहरे पर लगाकर मसलें सुबह बेशन को पानी से गिला कर गाढ़ा गाढ़ा चेहरे पर लगाकर मसलें और पानी से चेहरा दो डालें इससे चेहरे पर होने वाली जलन पर बहुत आराम मिलेगा इसके बाद मसूर की दाल मसूर की दाल दो चमच लेकर बारीक पीस लें इसमें पतला लिप बना ले इस लेप को मुहासो पर लगाएं लाभ होगा इसके अलावा जाइफल मुहासो को दूर करने के लिए जाइफल भी बहुत ही फायदे मद होता है इसके लिए साफ पत्थर पर पानी डाल कर जाइफल गिषिस कर लेप को कील मुहासो पर लगाएं आपके को बार बार पानी से दहों और मेकप कम से कम करें और गर्मिओं में waterproof मेक आप क FREAPS का ही इस्तेमाल करें अच्छा होता है तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने चहरे का क्यार कर सकते हैं खास करके यूवा वस्त्unta में यह प्रोब्लेम ज्चादा होती है तो यह थी आज के हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बहत ही महतोपून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों